पिज़े देवस के रुप में इस बार हम लोगों ने लिया कि जो देप्टी स्थेश के लिए जिया, राश्ट के लिए, राश्ट के लिए अईसे महाराजा महापुरुस के लिए और किसी जाथ विसेश के नहीं है बलकि राश्ट के लिए समर्पित थे, जास जुन को गाजी करने के लिए मानि मंत्री जी आप सब के फीच में आए, मैं एक बार पुना चाहूँगा आप सब से, कि मानि मंत्री जी का करकल दों से आप स्वागत करें, और आगे अखने का रखने का तश्ट करें मानि मंत्री जी. बारत माता की, सबसे पहले मैं हिंदु और हिंदुस्तान की रख्षा करें, करने वाले, राष्ट दिर महाराजा सुगंदे राजगर को मैं सच्ची स्रथांजली अर्पित करता हूं, अभे राजेश जी की बात आप सब लुख सुन रहे हैं, भारती जन्ता पार्टी में इंको पुरे उत्तर प्रडेश के अंदर नौजवानों को गोल बंद करने की जिमेदारी जी हैं, आपके इलागे के नेता हैं, और बहुत महनत करके पार्टी का आप काम कर रहे हैं, इस विकास कंड के हमारे सम्मानित प्रमुक्त, भाई सतेंद्र जी भी यहां पर बैठे हैं, और हमारे साथ बाई बुद्दू राजवर जी से लेकर, और महु के हमारे कई सम्मानित मेता, आदरी शुगन राजवर जी, विश्वनात जी, भारती जंता पाकी के वहां जिला के उपाधच्छ, भाई मुझना राजवर जी, भारप धिन जनादन्च वहान जी, महु में जिला के मंत्री, भाई किसान गोर्ट्या के वहां के अजयक संग्तोस जी बिनोद जी तमाम साथी बाहर से भी हमारे साथ आए यहां इस मंदल के हमारे सम्वानिक पर देख शुमा शंकर जी भी यहां पर वैच्छे है और तमाम इस इलाके और यहां के तमाम प्रभुत लोगों का असिरवाद इस काbell कर्म को मिल रहा है मैं विसेvordan त Lit ऑरपावशिँ जी का धर्न देर राजवर जी का महंदर्गिरी जी का रजनी कांथ पांडे जी का सुमिल यादो जी का, सुवेंदर राजवर जी का, यश्वंत यादो जी का, राजु राजवर जी का, रामा यादो जी का, मानिक बनबासी जी का, सिजेई बनबासी जी का, जाने द्रबोरे जी का, बिजेंदर कुश्वाह जी का, प्रसांग सिंग जी का, आदरी रामधार गुत्ता जीका, मनोज राजवर्जीका, सोभु कहनोजी आजीका, नगेंद रयादो जीका, आदरी धिरेन सिंग जीका, तया संकर जीका, आउधेश जीका, हमारे इंदर देव कुष्वाः जीका, आदरी ओम प्रकास्टोबे जीका, रामाटस्व पांडे एमा शंकर राजबर जीका, योश सिंग जीका, हिर्देन अरायन सिंग जीका, आदरी जी जंदर राजबर जीका, इस्वर देव राजबर जीका, मनोज राजबर जीका, सुप्रकास राजबर जीका, आदरी अच्छेलाल राजबर जीका, जागिश्वर राजबर जीका, परम तमाम हमारे पार्टी के कारकर्टा साथी यहां पर उपस्थित है, हमारे इस गाहों के संभानित बुजरुगों का, हमारी माँ बहनों का भी, आप सभी लोगों का आशिपाद हम लोगों को मिल रहा है, हमारे प्रेश के भी साथी यहां पर बैचे हैं, हमारे तमाम प्रशास् मैं आप सभी लोगों का मैं एक ही स्वर से मैं उत्तर प्रदेश की सरकार के तर्व से मैं स्वाधत करता हूँ मैं आप सब लोगों का मैं बार-बार अभिन्दन करना चाहता हूँ आज समय कम है इन लोगों ने कई कारिक्रम लगा रखा है तो आज कोई राजवीत की तो बात करेंगे नहीं और कोई चुनाव नहीं है इसलिए वोट बांगने हम लोग आए नहीं है जैसा भाई राजेश राजवर जी आप सब लोगों से चर्चा कर रहें मैं धर्मबीर राजवर जी का हिदर से स्वादत करता हूँ आप हार भी प्रदक करना चाहता हूँ धन्यबाद भी देना चाहता हूँ कि आपने आप सब लोगों को बुला कर और एक जो संबात का हम लोगों को और सर दिया है आप सबसे एक संपर का स्थापिप करने का युम्माव का दिया है इस बात के लिए मैं धर्मदी राजभर जी का उनके परिवार का उनके प्रोला महला इस गाव के सभी सम्वानित लोगों का मैं विशेश तोर पर आभार प्रतक करता हूँ आप सब का धन्यबाद देता हूँ देखिया आज बदले हुए जबाने में अभी पीछे बैठक में मैं चर्चा कर रहा हूँ आप लोग भच्पन में दिल्ली जाते थे तो वहां जहाँ घीर मार्ग अकपर मार्ग अना और पता ने कौन कौन से मार्ग कौन कौन से सरकारी प्रतिस्थान है हम सब लहते देखने को मिलता जा और यह सारे के सारे लोग और यह सारे के सारे प्रतिस्थान और तमाम सरकारी चीजें इस बात का प्रतीव बन गई थी कि हम उनका स्वाधत करते थे, हम उनका सम्मान करते थे, जो हमारे देश के दुस्पन थे, जो किसी जमाने में देश को लुटने आये थे, देश के आकरान का थे, देश के आकवर कारी थे, और भारत पर हमला करने के जो लोग गुनादार थे, जो लोगों पर माभनों की इच् खेलने का जिन लोगों पर आरोप था ऐसा लोगों का महिमा मंदन भारत में आजादी काल और आजादी के बाद भी करने का काम किया और उन तमाग चीजों को हम लोग देख रहे थे लेकिन मैं आज स्वाधत करना चाहता हूं देश और दुनिया के सबसे तातत और नेता भारत के असर्श्वी प्रदान अंत्री पूर्जेनरें में भाई मोदी जी का कि आज उनके मार्ग दर्शन में देश के अंदर हमारे जो देश के महापुर्स थे जिन लोगों ने देश के आजादी में जिन लोगों ने समाज को बचाने में जिन लोगों ने किसी कालखंड में मा युग्दान दिया था ऐसे लोगों ऐसे महापुरूसों का सम्मान आज वर्तमान समय में मोदी जी के नित्रित में उन्तर देश की सरकार है चाहे देश की सरकार हो आज ऐसे महापुरूसों का सम्मान कर रही है ये बलिया की धर्ती है हमारे अभी बलिया से हम लोग लोग रहे कर रहे थे मैं गाजीपुर के लोगों का बहुत स्वाधत करना चाहता हूं कि दस जून को आप सब लोगों ने हिंदू और हिंदुस्तान की रक्षा करने वाले राज़किर महाराजा सुहल देवराजभर जी का सौर्य दिवस मनाने का काम किया है आप सब लोगों ने सोर्य दिवस क्यणा भुलाया हैं। व्हामें किया है। उस कारिकरम में सामिल होकर और महराजसलदेयु राजभर को सच्ची संद्धानज्यवापलपिक करने का काम करें। और इसमितर हो फोका जरूरी लाहत? इसमित राजबर समाज के लोग रहें। महाराज सुहल दे राजवर ने पुरे देश के लिए लगाई लगने का काम किया। पुरे समाज के लगाई लगने का काम किया। उस कालकरंड में सनातन धर्म को पचाने के लगाई लगने का उड़ों में काम किया। हमारे प्रेश के साथ यहां पर बैते हैं। तमाँ गुद्जीवी लोग यहां पर बैते हैं, सम्मानी छेत पंचायत के सदर से और तमाँ को धान गर बैते हैं, मैं आप सब लोगों से बताना चाहता हूँ कि जो ललाई महाराजय सुहल दे राजवर में लडी, मैं कहना चाहता हूँ कि हिंदुस्तान की गर्भी पर उस का मुकाबला आप तो बहुत कम देखने को मिलेगा, आप कल्पना करिए कि पाच लाख से नाओ सहित, सयद सलाल मसूत की गर्भन को काट कर और पूरे राजवर समाज के इतिहास को निखने का काम, महाराजय सुहल दे राजवर में किया था, और किसी जमाने में भी द्वान म होने लिखा कि महाराजय सुहल दे राजवर की तलवार का जब तुफान हुथा तो दुनिया के अंदर मुगलों के घर में धीपक जलाने वाला भी कोई नहीं बदा था, किस तरह की लडाई रही होगी, और एक बात जिसको भारत की पिहासकारों ने छुपा के रख था, और खास तो अपर कांग्रेस पार्टी की जमाने में जब कांग्रेस की सरकारे चला करते थी, और उस जमाने में जब कम्निस्टी की हासकार, जब देश काई की हास लिखा करते थे, किस तरह से महाराजय सुहल दे राजवर के साथ उन लोगों ने बेमानी की, किस तरह से हमारों को दबाने का काम किया आप सम लोगों को मैं बड़ा गर्व के साथ बताना जाता हूं कि उस लड़ाई के बाद जिस लड़ाई को महाराजर सुहंगराजबर ने लड़ा उस लड़ाई के बाद 75 बरस पर किसी भी प्रकार के आकुणड का कोई इतिहास नहीं बिलता है आप कोई लड़ाई नहीं दिखा सकते हैं आप किसी प्रकार का भारत पर हमला हुआ हो यह आपुधारन नहीं दिखा सकते हैं और भारत की भूब के लिए इस माती के लिए इस देश के लिए कितना बरा जज़वा उनके मन में था कि मुगलों का जो आतंक था उसको अजोध्या आने से पहले उन्होंने पहराईट और स्रावस्ति की माती करोपने का काम कर दिया था नहीं तो ये देश बहुत पहले बड़े खरावस्ति में हम लोग पहुंच गए थे तो मैं अपने साथियों का मैं स्वागत करना चाहता हूं कि दस जून की वही तारिक है जिस तारिक को महराजा सुहलदेर ने सयद सलार मसूत को महरा था और धारत को बचाने का काम किया था और इसी दस तारिक को हमारे साथियों ने भाई डाजेस और मुट्डू राजभर्दी ने यहां के तमाम संभानित ने ने महाराजा सुहलदे राजभर का सोरी दिवसमारानी का फैसला किया है मैं धनन्न करना चाहता हूँ मैं स्वाज़त करना चाहता हूँ साथियों का मैंने पिछली बार भी राजेश से कहा था कि गाजीपूर की धर्थी का अपना अलग एक महत्व है यहां से कोई संदेश उतता है तो उसको अंगिकार किया जाता है देश के अंदर और प्रदेश के अंदर गाजीपूर में जरूर महाराजा शुहलदे को तर्दाजरी अप्टि की जाही चाहिए पिछले बारे सी जखन्या की धर्थी पर आप सब लोगों ने महाराजा सुहलदे का भीजय जुरूस निकाल कर महाराजा सुहलदे का आप सब लोगों ने संबान किया था लेकिन इस बार गाजीपुर के जिरा मुख्याले पर आप सब लोगों ने सोरे दिवस मनाने का फैसला किया है मैं आप सब लोगों का स्वाधत करता हूँ साथ ही आप सभी लोगों का मया आवान करता हूँ, आप सब्ता भी वेटन करना चाहता हूँ, जिर उस कारिक्रम में आप जरूर भागीडार हो और उसमें सामिल होकर महाभार्तिक एक सच्चे लाल को, देश के एक महापुरुष को सच्ची सर्धांजरी अर्पिक करके उनको स सम्मान देने का काम करें और राजवर समाज और महाराजा सुहल्दर राजवर के इतिहास को समाज के सामने उजागर करने का उसको अस्तापिक करने का काम करें